और चलिए आगे बढ़ते हैं मसूरी में पुलिस ने हत्या और गैंगरेप में 6 सालों के आरोप में फरार 25,000 के इनामी को नेपाल बिहार सीमस से गिरफतार किया है मसूरी को अत्वाल दिगपाल सिंग कोहली ने बताया कि 13 जुलाई 2017 को चुना खाला मसूरी के नीचे करीब 2 किलोमेटर जंगल में पेट पर लटका हुआ ग्यात महिला का शबरामद हुआ जिसके बाद पुलिस ने कारवाई करते हुए केस दर्च किया आरोपी को गिरफतार कर लिया गया है और पुलिस ने 25,000 के इनामी आरोपी को यहां पर गिरफतार किया है तो बिहार नेपाल सिमा estándra की तरफ से गिरिफ्तारी की गई है हत्या और गेंग्रेप का आरोप शारब है आरोपी के ऊपर, साथी लंबे सम्च के फरार आरोपी चल रहा था जिसके वाद पोलिस की तरफ से लगातार तलास जारी थी बिहार नेपाल सिमा पर आपको बता देगी पुलिस की तरफ से आरोपी को गिरफतार किया गया 25,000 का इनाम भी आरोपी के हुपर है और इसी के साथ हत्या का आरोप भी आरोपी पर है और गैंग रेप के आरोप समयत लंबे समय से आरोपी फरार था पुलिस को ये बड़ी सफ लेपाल बिहार सीमा से आवर्पी को गरफ्तार किया गया है कि पुलिस माने देशक उत्राखंड मोदेगी दरब से एक अभियान चला गया था जिसमें सारे जगन्य अपरादी हैं इनामिल बदमास हैं और गैंग में उनकी विरुदल लगातार कारवाई के लिए अभियान चलाए जा रहाता है उसी अभियान में कभी एक इसा है यहां थाना मसुरी में सन 2017 में एक अग्याद बालिगा काशव मिला था पैचान हुई उसके बाद उसके मुकदमा कायम हुआ अभिवेशना में कुल में लाके नो फरार अभ्युक्त नजराए वो प्रकास में आय थे उनको अलग लग इस् उसके में अभिवेशना में प्रकास में उसके बालिपान से करेंदो है यहाँ के रहां वो जादार वालिग।